दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एंटिक विंटेज वाचेस कलेक्शन में आज आपके लिए लेगाए हैं नई गड़ियों का एक कलेक्शन तो देखते हैं हमारे पास गड़ियों में क्या-क्या है चलिए शुरू करते हैं है तो आज हम आपको सबसे पहले दिखाएंगे एक यह गोल्डन वाच इसका नाम आप देख सकते हैं को रोना कि यह औरिजनल गोल्ड की प्लेटिंग में है कि वाइंडिंग वाच है और टोमेटिक नहीं है कि इसको खोल के देख लिए एक पर जल्दी से इसकी मशीन कैसी है कि हमने थोड़ा लूज रखा है जिससे आसानी से यह खुल जाए बाद में इसको टाइट कर देंगे मशीन से एक कमप्लीट रनिंग कंडिशन है चालू है हुआ है कि ठीक है बहुत ही खुबशूरत वाज है साइज भी अच्छा है एक बार अगर इसका वेट चेक करेंगे तो 28 ग्राम की है तकरीवन चलिए आपको दिखाते हैं अब दूसरी गड़ी इस वक्त हमारे पास है रीको आटोमेटिक कि 100 परसेंट वर्किंग कंडिशन में है इसका डेट सब पूरा वर्किंग कंडिशन में है कि यह सर्विस की वाच यह डेवन दिखाता आप यहां देख सकते हैं यह डेवन मंडे यह डेट है पुछ वटन भी इसका वर्किंग होता है यह डेट चेंज हो गई है ठीक है आटोमेटिक है इसका एक बार वेट चेक करेंगे अपरोक्स 53 ग्राम की है यह उसके बाद आज हमारे पास दूसरी घड़ी है यह सिटीजन की वाच यह बी ऑटोमेटिक वाच है बहुत ही खुबसूरत गड़ी है डायल इसका अच्छा है अच्छा है अच्छा है अच्छा है अश्मा पॉलिशिंग बागी है अभी बाकी य कि अगर आपको इन में से कोई भी घड़ी चाहिए तो स्क्रीन शोट लेकर हमारे वाट्सअप नंबर पर जो कि आपके स्क्रीन पर शोग हो रहा है वेज दीजिए हम आपको उसका प्राइस बता देंगे ठीक है अच्छा लिए दूसरी गड़ी दिखाते हैं यह एक प्या के भूरों में आप देख सकते हैं बहुत ही खुबशुरत वाज़ है सबश्क्राइब करें बहुत कими सब्सक्राइब करें तो इसलिए आप जादा से जादा से षेयर करें तो है है कि है एक हमटी सोना ये बहुत ही खुबसूरत गड़ी है बिलकुल नई है बहुत ही खुबसूरत वाच है एक है इसका वेट भी मेरे हिसाब से बहुत कम होता होगा एक बार चैर करते हैं बैटरी का वेट का बैटरी खतम हो गया है तो इसको यहां से अटा देते हैं भी ठीक है इसके बाद हम आपको दिखाते हैं यह है हमारे पार स्वीट जिलेंड की वाच वेस्ट एंड वाच आटोमेटिक है बहुती खुब्सूरत है औरिजनल ब्रेसलेट के साथ है अपने और यह वर्किंग कंडिशन में है है कि साइज भी अच्छा है हैंड पर लुग भी बहुत शानदार आता है कि ठीक है दूसरी गड़ी इस वक्त हमारे पास है सीको आटोमेटिक है बहुत ही अच्छी कंडिशन में पॉलिशिंग की हुई है इस पर औरिजनल ब्रेसलेट के साथ है और यह रेडियम है वर्किंग रेडियम है इसके ब्रेसलेट के ओरिजनल है ठीक है इसके बाद हम आपको दिखाते हैं ओपन डाइल वॉच्छ इसका ग्लास चेंज होना है कि यह आपको चलती हुई दिखाई देगी कि कोई भी गड़ी आपको पसंद आती है उसका स्क्रीन शोट लेकर आमको बेजिए वाट्सव नमबर पर आम आपको इसकी प्राइस बता देंगे एक और है हम आरे पास गोल्डन डाइल में है लाइट गोल्डन डाइल है चलिए दूसरी गड़ी दिखाते हैं यह है रिको का एक बेहदी रेयर मॉडल इसमें अपडेट एसकते हैं उपर पूरा आ रहा है कि यह अपने वर्किंग कंडिशन में है बिल्कुल लुक लाइक नीव है खुबसूरत वाच है है एंड पर फिल भी अच्छा आएगा कि नेक्स्ट वाच हम आपको दिखाते हैं फेवर लुबा यह वाइंडिंग वाच है कि बॉइस साइज होती है साइज ज्यादा बड़ा नहीं है इसका साइज छोटा है पर यह बहुत ही खुबसूरत वाच है स्वेट्जिलेंड की है इसकी पॉलिशिंग वगेरा नहीं हुई है अभी तक पॉलिशिंग वगेरा होकर एक दम लिल्कुल नहीं जैसी हो जाती है है ठीक है ठीक है दोस्तों कोई भी घडिया आपको पसंद आती है स्क्रीन शॉट लेकर हमें वाट्सेप करें हम आपको उसका प्रैस बता देंगी कि यह सुईट जेलेंड की फिवरलूबा आटोमेटिक है इसका डाइल थोड़ा सा फेड हो रखा यहां से बहुत ही खुबसूरत गड़ियां होती है यह सब अपनी औरिजिनल हालत में हैं हमने इसको नगली डाइल लिया कुछ भी नगली नहीं लगाया है इसमें सब कुछ औरीजिनल है आपको अगर कोल के इसकी मशीन दिखा दें आप यह बहुत ही खुबसूरत है फेवरली इसके बारे में बहुत ही खुबसूरत है साइज अच्छा है गड़ी का और यह बिल्कुल सर्विस और पॉलिशिंग अगरा की हुई है इसका डाइल इससे ज्यादा अच्छा हो भी नहीं सकता फिर इसको रीपेंट कराना होगा इसमें बिल्कुल मजा नहीं आएगा मेवी ब्लू डाइल में है वाइट कलर का आप रिंग देख सकते हैं अगर आपको कोई भी घड़ी चाहिए स्क्रीन शॉट लेकर भेज दीजिए हमारे वाट्सेप नमबर पर हम आपको उसका प्राइस बता देंगे नेक्स्ट वाच है हमारे पास यह टाइटूनी इसकी पॉलिशिंग वगएरा कुछ भी नहीं हुई है इसका ग्लास भी चेंज होना है इसकी सर्विसिंग भी होनी है हो सकता है मैं आपको अगले वीडियो में दिखाऊंगी यह कैसी लगती है सर्विसिंग होने के बाद हम आपको ऐसी भी दे देंगे फुल कंप्लीट सर्विस कराकर और इसका ग्लास वगएरा चेंज कराकर आपको चाहिए तो हम वह भी दे देंगे ठीक है और यह हमारी आज की आखिरी गड़ी सीको आटोमेटिक जापान बहुत ही खुब्सूरत कंडिशन में हम आपको इसकी मशिन दिखा देते हैं एक वाव आप इसको चलता हुआ देख सकते हैं ठीक है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइब पसंद आती हो तो लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें बहुत ही खुब्सूरत वाच है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में